हेलो दोस्तों, मैं हूं ashima और आपको स्वागत है इस यूट्यूब चैनल jadu ki rani में। दोस्तों आज का जो मैजिक होने वाला है वो बहुत ही डिफरेंट है, वो होगा घर के सामान के साथ। दोस्तों एक फोक है ये, इस फोक के साथ आज का मैजिक होने वाला है। तो दोस्तों ये मैजिक बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों बिना लेट किए चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। मेरे पास एक साधारण सा फोक जो सबके घर में ही होता है, एक साधारण सा फोक है, इसमें कुछ भी चालाकी नहीं है, इसमें कुछ भी नहीं है और मेरे हाथ में भी कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों मैं अब इस फोक को थोड़ा सा मैजिक पल्स दूंगी ऐसे, और इसको मैं कुछ मैजिकल करने की कोशिश करूंगी। तो दोस्तों देखते हैं क्या मैजिकल हुआ है। और एक बार मैं, अ, मैजिकल पास दे देती हूँ। आबरा गिली गिली छू, आबरा गिली गिली छू। तो दोस्तों देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो कि फोक अपना आप हिल रहा है और इसमें कुछ भी नहीं है। मैं और एक बार आपको दिखा देती हूँ, इसके नीचे भी कुछ भी नहीं है, कोई भी कुछ भी नहीं है, लेकिन ये अपने आप हिल रहा है। तो दोस्तों और एक बार करते हैं, चलिए आबरा कडाबरा गिली गिली छू। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो कैसे हिल रहा है। आबरा कडाबरा गिली गिली छू, आबरा कडाबरा गिली गिली छू, आबरा कडाबरा गिली गिली छू। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो कितना बढ़िया तरीके से फोक अपने आप हिल रहा है और चल रहा है, लेकिन ये कैसे हो रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो, सामने से भी देख सकते हो कि इसमें कुछ भी नहीं है, मेरे हाथ में भी कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों चलिए और एक बार करते हैं और लास्ट टाइम के लिए करते हैं। आबरा कडाबरा गिली गिली छू, आबरा कडाबरा गिली गिली छू, आबरा कडाबरा गिली गिली छू। तो दोस्तों ये एक साधारण सा फोक है और इसमें कुछ भी मैजिकल नहीं है, लेकिन अभी आपके आंखों के सामने ये हिल गया है। तो दोस्तों ये एक मैजिक है, इसलिए ये हिल गया है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं ये मैजिक हुआ कैसे, क्या है वो ज़रूर जानेंगे, लेकिन उससे पहले आपको अगर ये मैजिक अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। तो दोस्तों इस मैजिक का जो राज है वो फोक में नहीं है दोस्तों, वो मेरे हाथ में है, जो आपको शायद दिखाई नहीं देगा और कैमरा में भी दिखाई नहीं देगा, क्योंकि ये एक इनविजिबल लूप है। यहाँ पे एक लूप है, मैं आपको समझा देती हूँ। एक रबर बैंड लेके, ये ऐसे रबर बैंड की तरह ही दिखता है, ऐसे मेरा हाथ में ऐसे है। और मैं क्या कर रही हूँ, जब मैं मैजिक को पल्स, मैजिक पल्स दे रही हूँ, फोक को ऐसे लूप के अंदर दे दे रही हूँ, उससे क्या हो रहा है, ऐसे चम्मच हिल रहा है। लेकिन रबर बैंड में ज़्यादा इलास्टिसिटी नहीं है, लूप में इलास्टिसिटी है, इसलिए लूप में ज़्यादा अच्छा हो रहा है। मैं आपको लूप में करके दिखा देती हूँ। ऐसे लूप के, लूप के अंदर मैं फोक को ले रही हूँ और ऐसे हाथ को ऊपर कर रही हूँ, तो क्या हो रहा है, धीरे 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 ये चम्मच हिल रहा है। देखिए कितना बढ़िया तरीके से हिल रहा है और बहुत ही बढ़िया इफेक्ट आता है। कोई सामने भी रहेगा तो उसको भी नहीं दिखेगा। दोस्तों ये बहुत ही आसान सा एक मैजिक है। आप इस लूप को nikhil magic शॉप से खरीद सकते हो या फिर ऑफलाइन अगर खरीद खरीदना चाहते हो तो मेले से या फिर कोई भी मैजिक की दुकान से खरीद। कैसा लगा आपको ये मैजिक? अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और बहुत अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइए आपको और कौन सा कौन सा मैजिक सीखना है, वो मैं अपने चैनल में लाने की कोशिश करूँगी। तो दोस्तों ऐसे ही मैजिक का मज़ा लेते रहिए, क्योंकि अगर मैं कर सकती हूँ मैजिक तो आप भी ज़रूर कर सकते हो।